Hey guys, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका JAZZY4TECH की इस नई वीडियो में। दोस्तों विंग्स ने रिसेंटली लॉन्च कर दिए अपने दो नए TWS earphones और ये आ जाते हैं बजट कैटेगरी में 2000 और 3000 रुपए के अंदर। यहाँ पे एक है Wings Phantom Pro और एक है हमारे पास X-Fire। तो दोनों ही हमारे पास है। आज की इस वीडियो में Unboxing करेंगे इसकी और रिव्यू देने वालों में आपको यूज़ करने के बाद कि कैसा एक्सपीरियंस रहा मेरा। और यहाँ पे सुपर लो लेटेंसी मिल जाती है आपको, काफ़ी अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं इसके प्राइस के हिसाब से। तो वीडियो को दोस्तों एंड तक देखते रहिएगा, दोनों ही ईयरफोन्स का आपको बता दूंगा कि कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा और दोनों ही आपको बजट रेंज में मिल जाती है, तो उस हिसाब से एक्सपीरियंस कैसा रहता है मेरा। वीडियो दोस्तों एंड तक देखते रहिए। फिलहाल शुरू करते हैं वीडियो को Unboxing के साथ। सो गाइस, ये है इन दोनों ही ईयरफोन्स का बॉक्स और फटाफट से एक बार Phantom Pro को अनबॉक्स करते हैं एंड Box Contents को देख लेते हैं कि क्या क्या मिल जाता है हमें इसके। और यहाँ पे दोस्तों ब्रांडिंग मिल जाती है और साइड में कुछ हाईलाइटिंग फीचर्स मेंशन है, जैसे कि ट्वेल्व एम एम का ड्राइवर है, यहाँ पे गेमिंग मोड मिल जाता है, सिक्सटी फाइव एम एम की लेटेंसी मिल जाती है। और यहाँ पे एक बार इसको ओपन कर लेते हैं बॉक्स को। सिंपल पैकेजिंग है एंड लेकिन देखने में काफ़ी कूल सी लग रही है। सो ये कुछ इस तरह से हमें देखने को मिल जाते हैं हमारे TWS रखे हुए, अलग से रखे हुए हैं ईयरफोन्स और केस। तो एक बार इनको निकाल लेते हैं साइड में एंड जो केस है उसको भी एक बार निकाल लेते हैं बाहर। और जो केस है यार दोस्तों देखने में काफ़ी अच्छा सा लग रहा है यार, बैट जैसी लुक बनाई हुई है इसकी। सो एक बार जो ईयरफोन्स है उनको भी देख लेते हैं, एक बार इसको केस के अंदर रख के देखते हैं ना कि कैसा लगता है। सो यहाँ पे दोस्तों ये जो है लाइटिंग आप देख सकते हैं इसके अंदर ऐसे मिल जाती है और अगर बंद करते हैं तो इस तरह से वो चार्जिंग होते हुए आपको दिख जाते हैं ईयरफोन्स। उसके बाद दोस्तों बॉक्स में अगर हम देखें Box Contents और क्या मिल जाता है, तो यहाँ पे एक्स्ट्रा ईयरबड्स मिल जाते हैं आपको दो साइज़ के एंड यहाँ पे आपको मिल जाती है USB type C cable एक, और साथ ही साथ दोस्तों हमें एक वारंटी कार्ड मिल जाता है वन ईयर की रिप्लेसमेंट वारंटी, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही बात है। एंड लास्ट में हमें मिल जाती है यूज़र मैनुअल, जो कि आप पढ़ सकते हैं इसके बारे में सब कुछ। बाकी मैं इस वीडियो में आपको सब कुछ बता ही दूंगा इसके बारे में। एंड दोस्तों अब एक बार अगर केस की बात करूं तो ये कुछ इस तरह से है। अब दोस्तों देख लेते हैं हमारे जो X-Fire ईयरफोन्स है वो, तो यहाँ पे इसका भी बॉक्स सिमिलर सा है, साइड में कुछ फीचर्स मेंशन्ड है। इसको दोस्तों ओपन कर लेते हैं एंड इसमें भी उसी तरह से रखे हुए हैं हमारे जो ईयरफोन्स है। और इनका जो ईयरबड्स का Design है वो थोड़ा डिफरेंट है। इसमें जो Phantom Pro था उसका थोड़ा सा फ्लैट था और इनका थोड़ा सा कर्वी सा Design है। और यहाँ पे जो केस है इनका वो काफ़ी ज़्यादा सही सा लग रहा है इसका भी। एंड इसके अंदर दोस्तों हमें RGB lighting देखने को मिल जाती है, जो कि ब्रीदिंग लाइट्स की तरह चेंज होती रहती है और काफ़ी कूल सी लुक दे रही है यार इसको। और इनको अगर हम अंदर रख के देख लेते हैं एक बार, सो फिटिंग जो है केस में काफ़ी इजीली हो रहे हैं ये और काफ़ी अच्छे से हम यूज़ कर पा रहे हैं इन्हें भी। सो, इस तरह के कुछ इसकी शार्क जैसी लुक लग रही है दोस्तों, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। चार्जिंग होते हुए कुछ इस तरह से लगते हैं ये। एंड दोस्तों इसके बाद अगर Box Contents की बात करें तो इसमें भी आपको सिमिलर Box Contents देखने को मिल जाते हैं, वही चीज़ें सब कुछ। Extra earbuds, type C cable, एक आपको वारंटी कार्ड मिल जाता है वन ईयर का, एंड साथ ही साथ आपको यूज़र मैनुअल मिल जाती है इनकी। सो ये तो हो गए दोस्तों Box Contents दोनों के ही। एंड दोस्तों अब मेरे एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं, मैं इनको यूज़ करता हूँ एंड आपको बताता हूँ कैसा एक्सपीरियंस है।
सो गाइस मैंने इन दोनों ही ईयरफोन्स को काफ़ी अच्छे से टेस्ट कर लिया है और सबसे पहले तो आप देख ही रहे होंगे इसकी जो लुक है इन दोनों की काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है, क्योंकि यहाँ पे लाइटिंग आपको मिल जाती है। इस वाले में मिल जाती है आपको नॉर्मल एलईडी लाइटिंग जिसमें ग्रीन लाइट आपको जलने को देखने को मिलती है और इसमें आरजीबी लाइटिंग मिलती है और ऊपर ट्रांसपेरेंट सा केस का जो कवर है वो है, जिसकी वजह से आप लाइटिंग को देख पा रहे हैं। ये लाइटिंग बेसिकली अंदर की साइड है, सो वो ट्रांसपेरेंट केस की वजह से देख पा रहे हैं आप। बट यहाँ पे दोस्तों दोनों की अगर मैं आपको बता दूं मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा, सबसे पहले बात करते हैं Design and Build Quality की। तो यहाँ पे दोस्तों दोनों का ही जो Design और Build Quality काफ़ी ज़्यादा गेमिंग की तरफ आ, मतलब एंथुजियास्ट के लिए बना हुआ है। काफ़ी ज़्यादा तगड़ा आपको Design मिलने वाला है इसमें और बहुत ज़्यादा सही लुक दे देता है ये और एकदम स्टर्डी सी लुक है इनकी यार। और जो मटेरियल यूज़ किया गया है वहाँ पे पूरा प्लास्टिक बिल्ड है, लेकिन जो प्लास्टिक है वो काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी प्लास्टिक यूज़ की गई है। और दोनों ही केस थोड़े से हल्के से हैवी लगेंगे आपको नॉर्मल TWS के मुकाबले में, क्योंकि गेमिंग ईयरफोन्स है और यहाँ पे बैटरी भी काफ़ी ज़्यादा बड़ी बड़ी दी गई है। इस Phantom Pro में आपको मिल जाती है 500 सौ एम एच की बैटरी और इस वाले में मिल जाती है आपको 400 सौ एम एच की बैटरी। अब यहाँ पे दोनों ही केस काफ़ी ज़्यादा सही है, पैंसठ से सत्तर ग्राम के आसपास इनका वजन है दोनों का ही, पैंसठ से सत्तर या अस्सी ग्राम के, तो नॉर्मल आपको वजन लगने वाला है इनका, कोई ज़्यादा अभी हैवी नहीं लगेगा। और जो Build Quality है वो डेफिनेटली यार बहुत ज़्यादा वन ऑफ द बेस्ट मैं कह सकता हूँ इसके प्राइस के हिसाब से। और जो ये गेमिंग के लिए बने हैं तो डेफिनेटली से एक स्टर्डी सी आपको फील देते हैं। और जो इनकी लिड है दोस्तों उसका भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आपको एक्सपीरियंस मिल जाता है, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से इसमें मेंटेन की गई है और वो लूज़ भी नहीं है। जैसे कि काफ़ी सारे ईयरफोन्स में मैं देखता हूँ तो यहाँ पे जो इसकी लिड है वो लूज़ नहीं है और काफ़ी एक तगड़ी सी लुक दे देता है इन ईयरफोन्स को। तो डेफिनेटली से एक बहुत ज़्यादा अच्छा Design और Build Quality यहाँ पे यूज़ की गई है। बात करें अगर ईयरफोन्स के Design की, तो जो Phantom Pro के जो ईयरबड्स हैं उनका जो Design है थोड़ा सा पीछे की साइड फ्लैट लुक है और यहाँ पे दोस्तों लाइटिंग आपको दोनों में ही वहाँ पे मिल जाती है ग्रीन कलर की, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही भी लगती है देखने में और बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव सी आपको देखने में फिनिश मिल जाती है। और जो ये एरिया है इसके पीछे लाइट के बीच वाला, वही आपका टच एरिया है और काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है यार ये, और बहुत ज़्यादा अच्छे से आप इस पर टच रिस्पॉन्स यूज़ कर पाएंगे। Touch Controls काफ़ी ज़्यादा आसानी से आप यूज़ कर पाएंगे इन वाले ईयरफोन्स में। बात करें अगर X-Fire वाले ईयरबड्स की, तो यहाँ पे थोड़ा सा Design चेंज मिल जाता है आपको ईयरबड्स का इनका। यहाँ पे जो है हल्का सा आपको कटआउट थोड़ा सा ऊपर की साइड देखने को मिल जाता है उठा हुआ, लेकिन इसमें भी आपको एलईडी लाइटिंग मिल जाती है जो एक्स के नाम से यहाँ पे जो मेंशन की गई है। तो यहाँ पे जो एक्स लिखा हुआ है उसके अंदर आपकी एलईडी लाइट जलती है ग्रीन कलर की, और यहाँ पे दोस्तों जो टच एरिया है वो भी वहीं पे है उसका। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जो एक्स फायर का टच एरिया है वो वहाँ पे हल्का सा आपको मतलब दो तीन बार शायद करना पड़ेगा टैप जब जाके आपका यूज़ होगा, क्योंकि वो थोड़ा सा मिसप्लेस हो सकता है कभी कभार। जैसे कि मैंने यूज़ किया इसे, तो जितना ज़्यादा एक्यूरेट एक्यूरेसी से आप इसको यूज़ कर पाएंगे Phantom Pro को, उसमें थोड़ा सा हल्का सा आपको दिक्कत लग सकती है एक्स फायर के अंदर, क्योंकि जो उसका Design है वो थोड़ा सा ऊपर की साइड उठा हुआ है और जो Phantom Pro है उसके जो है थोड़ा फ्लैट Design दिया गया है बैक साइड में, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छे से आप उसे यूज़ कर पाएंगे। बाकी टच रिस्पॉन्स की बात करूँ तो दोनों में ही अच्छा मिल जाएगा आपको, कोई भी यहाँ पे आपको मिस टच वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। तो डेफिनेटली से जो ईयरबड्स का Design है और जो Case का Design है दोनों ही काफ़ी ज़्यादा अच्छी प्लास्टिक क्वालिटी से बनाए हुए हैं एंड बहुत ज़्यादा स्टर्डी सा मटीरियल है। और अगर कान में फिटिंग की बात करूँ तो दोनों ही ईयरफोन्स की फिटिंग एकदम अच्छे से फिट हो जाते हैं कान में, और आप चाहे ट्रैवल करें, चाहे आप रनिंग करें या फिर कुछ भी करें, लेट के खेले गेम या फिर जैसे भी मर्जी खेलना है, तो यहाँ पे आपके जो ईयरफोन्स है वो कान से बाहर नहीं निकलेंगे। और ये और अगर फिटिंग की बात करूँ और या फिर कान में दर्द वगैरह नहीं हो पहनने के बाद, तो मुझे ऐसा कुछ फील नहीं हुआ। Phantom Pro की तो बल्कि काफ़ी ज़्यादा तगड़ी फिटिंग लग रही है मुझे मेरे ईयर्स के हिसाब से, और जो एक्स फायर है हल्की सी उसकी मुझे थोड़ी सी हार्ड सी लगी थी अपने ईयर्स के हिसाब से, बट वो डिपेंड कर सकता है, सबके ईयर्स अलग अलग होते हैं। बट हाँ, फिटिंग दोनों की ही अच्छे से हो जाती है कान में, गिरने वगैरह का तो सवाल ही नहीं है, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आप यूज़ कर पाएंगे उसमें। तो इस चीज़ में मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लगे दोनों ही ईयरफोन्स एंड काफ़ी ज़्यादा बढ़िया तरीके से काम कर रहे हैं। एंड दोस्तों जो Touch Controls है वो दोनों में ही सेम दिए गए हैं। अगर आप राइट साइड वाले से डबल टैप करेंगे या फिर लेफ्ट साइड वाले से प्ले पॉज कर पाएंगे गाने को और कॉल रिजेक्ट या कॉल को पिकअप कर पाएंगे। और यहाँ पे ट्रिपल टैप अगर आप करेंगे तो वहाँ पे आपका जो है नेक्स्ट सॉन्ग प्ले हो जाएगा राइट वाले से और प्रीवियस सॉन्ग हो जाएगा लेफ्ट वाले ईयरबड से। दोनों के ही कंट्रोल सेम है। यहाँ पे लेफ्ट वाले को अगर आप होल्ड करके रखेंगे दो सेकंड के लिए तो वहाँ पे गूगल असिस्टेंट या फिर आपका जो भी असिस्टेंट है वो ऑन हो जाएगा। और यहाँ पे राइट वाले ईयरबड को अगर आप रखेंगे दो सेकंड होल्ड तो यहाँ पे गेम मोड आप ऑन कर पाएंगे और उसी की तरह से ऑफ कर पाएंगे राइट साइड वाले को प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे दो सेकंड तो। तो काफ़ी इजी कंट्रोल्स है, काफ़ी इजीली आप यूज़ कर पाएंगे। एंड एक और चीज़ है, यहाँ पे दोनों में ही आपको वॉल्यूम कंट्रोल का भी ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप सिंगल सिंगल टैप करेंगे दोनों ही ईयरफोन्स में तो आप वॉल्यूम अप कर सकते हैं राइट वाले से एंड वॉल्यूम डाउन कर सकते हैं लेफ्ट वाले से। तो काफ़ी इजी कंट्रोल से आपको काफ़ी बढ़िया तरीके से यूज़ कर पाएंगे, कोई भी यहाँ पे मेरे को परेशानी वाली बात लगी। तो साथ ही साथ अगर बताऊँ इसको कॉलिंग क्वालिटी कैसी, क्योंकि दोनों में ही आपको M E M S microphone मिल जाते हैं और कॉलिंग क्वालिटी जिसकी वजह से थोड़ी सी एनहेंस हो जाती है। बेसिकली वो क्या करता है, थोड़ी सी नॉइस आपकी डिडक्ट कर देगा जो आपके सराउंड में होगी और आपकी जो वॉइस है उसको ज़्यादा कैच करेगा। तो डेफिनेटली से कॉलिंग के मामले में भी कोई दिक्कत नहीं लगी मुझे। सामने वाले आदमी को बहुत अच्छे से सुनाई दे जाती है आपकी आवाज़ और आपको भी कोई दिक्कत नहीं आती है सामने वाले की आवाज़ सुनने में, क्योंकि ईयरफोन्स तो है ही बढ़िया वाले। तो डेफिनेटली से माइक्रोफोन भी काफ़ी ज़्यादा सही क्वालिटी का दिया हुआ है इसमें और यहाँ पे कोई मेरे को ऐसी दिक्कत नहीं लगी कॉलिंग वगैरह के मामले में भी। अब दोस्तों साउंड एंड इसके बेस वगैरह की बात करते हैं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एक्स फायर के साउंड और बेस के। तो यहाँ पे जो है एट एन एम का आपको ड्राइवर दिया गया इस वाले ईयरफोन्स में, तो एट एन एम का जो ड्राइवर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से हैंडल कर लेता है यार साउंड वगैरह को। अगर आप नॉर्मल म्यूजिक वगैरह सुन रहे हैं या फिर मूवी मूवी वगैरह देख रहे हो तो वहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, क्लियर वोकल्स मिल जाते हैं आपको, काफ़ी अच्छी आपको डिसेंट साउंड देखने को मिल जाती है। लाउडनेस हल्की सी दोनों में ही कम है, मतलब कि आप 70-80% पे आराम से सुन लेंगे गाने वगैरह, लेकिन जो क्वालिटी है साउंड की वो काफ़ी ज़्यादा क्लियर है, काफ़ी ज़्यादा क्रिस्प है। एंड यहाँ पे इसमें जो एट एन एम का ड्राइवर दिया गया जिसकी वजह से जो बेस है वो डिसेंट आता है दोस्तों, ज़्यादा लाउड नहीं है वहाँ पे। और हाँ, आपको डिसेंट सा बेस देखने को मिलेगा, तो बेस यहाँ पे आपको कम मिलता है थोड़ा, लेकिन जो ओवरऑल साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा तगड़ी मिल जाती है। एंड यहाँ पे दोस्तों गेमिंग की बात कर लेते हैं तो गेमिंग करते हुए यहाँ पे 65 मिली सेकेंड की लेटेंसी है, तो दोनों में ही गेमिंग के मामले में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, दोनों की सिमिलर सी परफॉर्मेंस है गेमिंग के मामले में। एंड मैं अभी भी BGMI खेल के आया हूँ तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा तगड़ी मुझे गेमिंग परफॉर्मेंस मिल जाती है, लेटेंसी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है और हाँ खेल पाते हैं यार BGMI इनको लगा के, तो डेफिनेटली से आप इनको कंसिडर कर सकते हैं। 2000 या 3000 का अगर आपका बजट है तो Phantom Pro या फिर X-Fire आप ले सकते हो उसी हिसाब से। बात करें अगर Phantom Pro की साउंड क्वालिटी की, तो यहाँ पे जो है इसमें आपको 12 एन एम का ड्राइवर देखने को मिल जाता है, जो कि थोड़ी सी और एनहेंस कर देता है आपका साउंड एक्सपीरियंस। एंड बेस भी यहाँ पे थोड़ा सा आपको ज़्यादा मिल जाता है एज कंपेयर टू X-Fire, क्योंकि यहाँ पे जो ड्राइवर है इसका 12 एन एम का वो थोड़ा सा और ज़्यादा इंक्रीज करके आपको थोड़ा सा बेस वगैरह अच्छे से सुनाई देता है। एंड हाँ, आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिल जाता है, साउंड भी काफ़ी क्लियर है, ट्रेबल वगैरह बहुत ज़्यादा सही आ जाता है यार इसमें। एंड बहुत अच्छी क्वालिटी लगी मुझे इसके साउंड की, क्योंकि आपको जो इंस्ट्रूमेंटल साउंड होती है जो म्यूज़िक में, वो भी आपको डेफिनेटली से काफ़ी क्लियर सुनाई देती है। यहाँ पे यहाँ पे साथ साथ दोस्तों आपको काफ़ी ज़्यादा क्लियर तरीके से बेस वगैरह भी थोड़ा सा हाई मिल जाता है, जिसकी वजह से आप बेस का भी थोड़ा मज़ा उठा पाएंगे। अब यहाँ पे हाई एकदम एक्सट्रीम लेवल वाला बेस नहीं है, यहाँ पे अभी आपको डिसेंट बेस मिल जाता है, लेकिन X-Fire के मुकाबले में थोड़ा ज़्यादा बेस है जो कि आप एंजॉय कर पाएंगे। अगर आप मेरी तरह नॉर्मल बेस में सुनना पसंद करते हैं गाने, थोड़ा सा मतलब बीच में बीट बॉक्सिंग सी आपको पसंद है, थोड़ी बहुत ज़्यादा भी नहीं एकदम धूम धूम हो जाए, तो डेफिनेटली से काफ़ी ज़्यादा अच्छे से ये उसको हैंडल कर लेते हैं। कम भी नहीं है इसका बेस, मैं कहना चाहूँगा कम भी नहीं है इसका बेस, डिसेंट है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो अपने अपने प्राइस के हिसाब से दोनों ही साउंड क्वालिटी को जस्टिफाई करते हैं। एंड डेफिनेटली से मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया दोनों की साउंड क्वालिटी जो है, एंड बहुत ज़्यादा सही है यार। एंड जो इनकी लाइटिंग वगैरह है वो ओवरऑल इसको एक अच्छा लुक दे देती है दोनों को ही।
तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है साउंड क्वालिटी के मामले में भी, एंड जो आपकी कॉलिंग क्वालिटी वगैरह वो हमको बता दी है। गेमिंग का मामले में दोनों ही आपको बहुत अच्छे मिल जाते हैं। एंड जैसे कि गेमिंग ईयरफोन्स है तो लाइट वगैरह भी जलती है, फायरिंग वगैरह जब होती है, कुछ एक्शंस वगैरह होते हैं, म्यूजिक वगैरह होते हैं, तो उसके हिसाब से बीच बीच में लाइट यहाँ पे ब्लिंक करती है एंड काफ़ी ज़्यादा कूल लगती है वो। और साथ ही साथ गेमिंग के मामले में भी आपको जो लेटेंसी है वो मैंने आपको बताया, जैसे कि बहुत ज़्यादा कम देखने को मिलती है यहाँ पे, और बहुत ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस रहेगा, आप खेल पाएंगे BGMI या PUBG जैसी गेम्स, तो डेफिनेटली से आप इनको कंसिडर कर सकते हैं गेमिंग के मामले में भी। तो अब बात करें अगर Battery Backup and Charging की, तो यहाँ पे सबसे पहले बताता हूँ जो Phantom Pro है वहाँ पे 500 सौ एम एच की बैटरी मिल जाती है आपको Case के अंदर, और जो Case है वो आपको बैकअप दे देगा, कंपनी ने जो बताया है वो है थर्टी आवर्स का। अब यहाँ पे थर्टी आवर्स का एक बार फुल चार्ज करने के बाद Case जो है आपको बैकअप दे देगा कंपनी के मुताबिक, और यहाँ पे जो ईयरफोन्स है वो आपको फाइव आवर्स पर चार्ज पर आपको दे देंगे जो बैकअप है, यानी कि आप ईयरफोन्स को जो है पाँच या छः बार अपना चार्ज कर पाएंगे इस वाले Case के थ्रू, मतलब यूज़ कर पाएंगे दोबारा दोबारा यूज़ चार्ज करके इसको। और मेरे यूज़ में जो मैं कहूँ, अगर इसमें जो Battery Backup मेरे को मिला है वो एक दिन का दोस्तों आराम से आपको मिल जाएगा, अगर आप फुल यूसेज भी करते हैं, इनको चार्ज करते हैं ईयरफोन्स को इसमें रख के बार बार, तो हाँ चार पांच बार आपका आराम से चार्ज हो जाता है ईयरफोन्स इसमें। और हाँ बैटरी लाइफ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। एंड यहाँ पे दोस्तों चार्जिंग, यहाँ पे फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है ये, लेकिन आपको ध्यान रखना है पाँच या दस वोट से ज़्यादा का चार्जर यूज़ नहीं करना है दोनों में ही, क्योंकि वो आपकी जो इनकी ईयरफोन्स की बैटरी लाइफ है और जो Case की बैटरी लाइफ है उसको डैमेज कर सकता है। तो आप पाँच या मैक्सिमम दस वोट का चार्जर ही यूज़ करिएगा इनको चार्ज करने के लिए। एंड साथ ही साथ अगर बात करूं X-Fire की बैटरी बैकअप की, तो यहाँ पे जो कंपनी ने बताया वो है ट्वेंटी फोर आवर्स का बैटरी बैकअप, और क्योंकि यहाँ पे चार सौ एम एच का Case है, लेकिन जो उसका बैटरी बैकअप मुझे मिला है फुल यूसेज करने के बाद तो बीस या इक्कीस घंटे का आपको आराम से बैकअप मिल जाता है। तो डेफिनेटली से बैटरी बैकअप यार काफ़ी भर भर के दिया है इन दोनों ईयरफोन्स में, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आप ज़्यादा टाइम तक गेमिंग करेंगे। अगर आपने एक बार फुल चार्ज कर दिया ईयरबड्स को और आप गेमिंग करने बैठ गए तो तीन से चार घंटे आप आराम से गेमिंग कर पाएंगे दोनों को ही लगा के, तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है वहाँ पे भी। तो डेफिनेटली से बैटरी बैकअप एक काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इसमें, और काफ़ी एक अच्छा पॉइंट लगा मुझे इन वाले ईयरफोन्स में दोनों में ही। अब दोस्तों बात कर लेते हैं Price and Conclusion की। तो यहाँ पे जो Wings X-Fire ईयरफोन्स है इनका जो प्राइस है वो आ जाता है करीब करीब दो हज़ार रुपये के आसपास। तो यहाँ पे दो हज़ार रुपये के अंदर आपको लो लेटेंसी वाले गेमिंग ईयरफोन्स मिल जाते हैं। ये आरजीबी लाइटिंग के साथ आते हैं, जो कि Case खोल के आपको इस तरीके से कुछ मिलती है इसकी लाइटिंग, और Case इसका ट्रांसपेरेंट है तो ऊपर से भी आप देख पाएंगे, और इस तरह से कुछ लाइटिंग इसकी चमकती है जो काफ़ी ज़्यादा कूल इफेक्ट देती है। तो डेफिनेटली से दो हज़ार रुपये के अंदर बेस्ट लुकिंग ईयरफोन्स लगे मुझे ये, और जितने भी मैंने ट्राई करे आज तक, और काफ़ी ज़्यादा अच्छी साउंड क्वालिटी भी है इनकी, काफ़ी अच्छा बेस वगैरह आपको डिसेंट मिल जाता है, ज़्यादा तगड़ा तो नहीं है, लेकिन अगर आपको थोड़ा सा हाई बेस चाहिए और मतलब लेटेंसी वगैरह तो बढ़िया है ही, लेकिन थोड़ा सा आपको और बोल्ड सा लुक चाहिए ईयरफोन्स का, तो ये आ जाते हैं थोड़े से इसी बैट जैसे डिज़ाइन में। और यहाँ पर आपको जो केस का मटेरियल है वो तो है ही डेफिनेटली से तगड़ा, और इस तरीके से कुछ यहाँ पे रखे हुए मिल जाते हैं ईयरफोन्स। तो ये कुछ यहाँ पे ब्रीदिंग लाइट्स इसकी मिल जाती है, ये काफ़ी ज़्यादा तगड़ी लगती है। और ईयरफोन्स तो है ही कमाल के। तो यहाँ पे जो इनका प्राइस है वो है अट्ठाईस सौ रुपये दोस्तों, दोनों ही फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है, लिंक आपको दोनों की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। ये वाले अट्ठाईस सौ रुपये के आते हैं, और अगर आपका बजट तीन हज़ार रुपये के अंदर का है तो डेफिनेटली से यार ये वाले आप कंसीडर कर सकते हैं। अगर आप गेमिंग ज़्यादा करते हैं और लो लेटेंसी वाले ईयरफोन्स चाहिए तो ये वाले काफ़ी ज़्यादा सही लगे मुझे यार, बहुत ज़्यादा बढ़िया लगे। दोनों ही जो ईयरफोन्स है वो काफ़ी अल्टीमेट है गेमिंग के मामले में, एंड बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस आपको दे, देखने को मिल सकती है दोनों के साथ ही। तो डेफिनेटली से मेरा जो एक्सपीरियंस है काफ़ी ज़्यादा तगड़ा लगा मुझे, एंड मैंने आपको बता दिया जितना भी मेरा एक्सपीरियंस रहा दोनों के साथ ही। आप बताइए आपको कौन से वाले ज़्यादा पसंद आए, ये वाले या फिर Phantom Pro या फिर X-Fire? तो बताइए दोनों में से कौन से वाले ज़्यादा बढ़िया लगे आपको। मेरे को वैसे डिज़ाइन जो है इसका ज़्यादा बढ़िया लगा, लेकिन इसमें जो आरजीबी लाइटिंग है वो काफ़ी ज़्यादा तगड़ी लगती है यार। तो हाँ, दोनों ही अपनी अपनी जगह पे काफ़ी ज़्यादा सही है, और दोनों के प्राइस पॉइंट्स अलग अलग है थोड़े थोड़े। तो अगर आपका बजट इसका है या फिर इसका है तो दोनों को ही आप चेकआउट कर सकते हैं, एंड आप डेफिनेटली से एक बहुत ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस रहेगा आपका इन दोनों के साथ ही। तो दोस्तों बस यही था इस वीडियो में, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है ना, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर लीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो में, एंड बाय बाय।